जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल All form apply पर। तो दोस्तों एनआईए यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा में बहुत सारी पोस्ट निकलकर सामने आ चुकी है, जिसका NOTIFICATION आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। कब से अप्लाई होगा, कितने पोस्ट हैं और इसमें कितना फी लगेगा, प्रोसीजर क्या होगा नियुक्ति का और किस किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करें। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं इस पोस्ट के लिए कब से अप्लाई होगा। तो 4 दिसंबर 2021 से लेकर लास्ट डेट इसका 2 फरवरी 2022 तक है, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों किस किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो पंचकर्मा विद्या, पंचकर्मा वैद्य, junior stenographer Hindi, junior medical laboratory technologist, library assistant, lower division clerk यानी कि जो जिसे एलडीसी भी कहा जाता है, मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस, ये सारे पोस्ट इस तरह के आपको इसमें देखने को मिल जाता है। दोस्तों जो पंचकर्मा वैद्य है इसके लिए लास्ट जो एज है वो 40 वर्ष है और जूनियर स्टेनोग्राफर के लिए 28 वर्ष और जूनियर मेडिकल लेबोरेटरी के लिए 28 वर्ष, लेबोरेटरी असिस्ट लाइब्रेरी असिस्टेंट के लिए 30 वर्ष, लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी के लिए 27 वर्ष, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए 25 वर्ष। तो इस तरह के पोस्ट आपको मिल जाते हैं और इतने इतने एज के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों जनरल you general category के कैंडिडेट को कोई भी छूट नहीं दी जाएगी। वही एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए 5 साल की इसमें छूट है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी के लिए 3 साल की छूट है और फिजिकल हैंडीकैप्ड यदि कोई है और इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए 10 साल के लिए छूट है। तो दोस्तों यह थी पूरा पोस्ट। और अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन का। तो इसमें आपको जो पंचकर्मा वैद्य है इसमें MD Ayurveda in subject to Panchakarma from recognise university and duly recognise by CCIM से इसमें आपको एमडी होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर स्टेनोग्राफर के लिए हाई स्कूल पास चाहिए कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से, और आपको कम से कम तीस W P M Hindi typing और तीस W P M short hand आना चाहिए हिंदी टाइपिंग में। तो दोस्तों आपको ये जो हो गया जूनियर स्टेनोग्राफर का योग्यता। और जूनियर मेडिकल लेबोरेटरी के लिए योग्यता जो है ten plus two science subject से होना चाहिए और D M L T from any government recognise institute with 1 year relevant experience होना चाहिए। दोस्तों लाइब्रेरी असिस्टेंट की बात की जाए तो इसमें भी आपको SSC from recognise central board state board से होना चाहिए और लाइब्रेरी साइंस में एक साल का आपको डिप्लोमा होना चाहिए या सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि एलडीसी के लिए। इसमें ट्वेल्थ पास चाहिए कोई भी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से, या और टाइपिंग आपको पैंतीस डब्ल्यू पी एम यानी कि वर्ड पर मिनट आपको इंग्लिश में और तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में आपको होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की। तो इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको टेंथ पास ही है, कोई भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था पूरा प्रक्रिया और फी आपको डिमांड ड्राफ्ट से पेमेंट करना है और ये जो फॉर्म है दोस्तों आपको ऑफलाइन भरा जाएगा। तो पूरा NOTIFICATION के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया गया है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं और इससे विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। यदि कुछ भी आपको समझ में नहीं आता है तो हमें कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। और इसी तरह के अन्य वीडियो जॉब से रिलेटेड देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।